हेलो दोस्तों, Rail Karwaan चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तू किसी रेल सी गुजरती है, मैं किसी पुल सा थरथराता हूँ। दुष्यंत कुमार की इन पंक्तियों को अगर आपको देश में किसी रेल यात्रा के दौरान महसूस करना हो तो आप कोंकण रेलवे की यात्रा पर निकल सकते हैं। Maharashtra के रोहा से शुरू होकर Karnataka के ठोकुर तक जाने वाली ये लाइन भारतीय रेलवे के इतिहास में मील का पत्थर है। तो आज की इस वीडियो में हम कोंकण रेलवे के संपूर्ण इतिहास को जानेंगे। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। कोंकण रेलवे लाइन सैंडविच में उस आलू की तरह है जिसके एक तरफ का ब्रेड पश्चिमी घाट की खूबसूरत पहाड़ियां हैं तो दूसरी तरफ का ब्रेड अरब सागर है। कोंकण रेलवे देश की ऐसी रेलवे लाइन है जो पश्चिमी घाट में अरब सागर के समानांतर चलती है। इस रेल रूट का निर्माण और संचालन कोंकण रेलवे ही करती है। अपने पूरे सफर के दौरान यह कई नदियों, पहाड़ों और अरब सागर को पार करते हुए गुजरती है। ये दुर्गम इलाके ही वो कारण थे जिन्होंने इस रेलवे लाइन के निर्माण को लगभग नामुमकिन सा बना दिया था। सौ साल पहले ही सर्वे किया गया था कि Pune Konkan joint rail route project में हिंजवड़ी स्टेशन और मुलशी रेलवे स्टेशन के बीच नया रूट तैयार किया जाएगा। इसके सर्वे का काम पूरा कर लिया गया था और इसकी प्रोजेक्ट रिपोर्ट को मंजूरी भी मिल गई थी। ब्रिटिश काल में इसका सर्वे टाटा कंस्ट्रक्शन कंपनी की ओर से किया गया था। इसके बनने से पुणे, पिंपरी चिंचवड़ और मुलशी के लोगों को फायदा होने वाला था, क्योंकि अब Konkan जाने के लिए लोगों को Mumbai या पनवेल नहीं जाना होगा। एक बार जब इसका निर्माण पूरा कर लिया गया, इसने अद्भुत नज़ारों की एक श्रृंखला में खुद को समाहित सा कर लिया। इस रेल रूट पर 2000 पुल, बानवे सुरंगें बनाई गई हैं। मैं आपको बता दूं कि इस लाइन का निर्माण 20वीं शताब्दी में पूरे किए गए सबसे मुश्किल कामों में से एक है। अब कुछ लोग सोचेंगे कि जब कोंकण रेलवे का रूट इतना ही कठिन और दुर्गम था तो इसे बनाने की जरूरत क्यों पड़ी। तो चलिए कोंकण रेलवे के संपूर्ण इतिहास को विस्तार से जान लेते हैं। भारतीय रेलवे दुनिया की चौथी सबसे बड़ी रेल नेटवर्क है। जिस वक्त कोंकण रेलवे के निर्माण की कल्पना उठी, देश के लगभग सभी हिस्से पूर्वोत्तर को छोड़कर रेलवे के नक्शे पर थे। अंग्रेज भी इस बात को जानते थे कि देश के Konkan क्षेत्र में रेलवे का निर्माण बेहद चुनौतीपूर्ण कार्य है। इसमें मानव शक्ति के अलावा ढेरों धन भी खर्च होने वाला था और ऊपर से पर्यावरण की चुनौती भी अलग थी। बरसात के मौसम में इस रेल लाइन का निर्माण करना भी एक बड़ी चुनौती थी, क्योंकि देश के इस हिस्से में सबसे ज्यादा बारिश होती है। समस्या सिर्फ मौसम की ही नहीं थी, बल्कि बयालीस हजार जमीन मालिकों के साथ समझौते से भी जुड़ी हुई थी। लेकिन इन सब वजहों से परियोजना लगातार टलती जा रही थी और इससे व्यापार और माल ढुलाई में खासी परेशानी आ रही थी। स्थानीय कारोबारियों को लंबी यात्रा करनी पड़ रही थी और इससे यातायात को खर्च भी बढ़ रहा था। आखिरकार 15 सितंबर 1990 के दिन कोंकण रेलवे के निर्माण को मंजूरी दे दी और रोहा में इसकी आधारशिला रखी गई। कोंकण रेलवे का निर्माण करने की जिम्मेदारी डॉक्टर ई श्रीधरन को दिया गया और इन्हें ही कोंकण रेलवे का डायरेक्टर बनाया गया और उन्हें नियुक्ति से लेकर काम करने का पूरा अधिकार दिया गया।
आप लोगों को यह जानकर हैरानी होगी कि डॉक्टर ई श्रीधरन ही भारत के मेट्रो मैन हैं और इन्होंने ही दिल्ली के मेट्रो की शुरुआत की थी। कोंकण रेलवे की पूरी लेंथ को सात हिस्सों में बांटा गया, जिसे एक चीफ इंजीनियर हेड कर रहा था। उसे रेलवे को पास कराने के लिए सर्वश्रेष्ठ रास्ता तैयार कराने की ज़िम्मेदारी दी गई। इसके लिए सैटेलाइट तस्वीरों और लंबे सर्वे के काम को पूरा किया गया। जमीन अधिग्रहण के लिए स्थानीय पंचायत और नेताओं से संपर्क किया गया। मिट्टी के प्रकार और पेड़ों की मात्रा के हिसाब से मुआवजा तय किया गया और रेलवे में नौकरी का भरोसा भी दिया गया। एल एन टी एफकॉन्स को चार्ज दिया गया और बड़ी टनल बोरिंग मशीन मतलब टीबीएम को स्वीडन से मंगाया गया। पाँच साल की समय सीमा के लिए तीस हजार वर्करों को काम पर लगाया गया था, लेकिन इस प्रोजेक्ट को पूरा होने में सात साल लग गए और तिरानवे मजदूरों को अपनी जान भी गंवानी पड़ी। लेकिन एक बार काम पूरा हो जाने के बाद Mumbai से Goa और कोची का सफर 10 से 12 घंटे तक कम हो गया। कोंकण रेलवे के रास्ते में चिपलून, रत्नागिरी जैसे स्टेशन आते हैं। Maharashtra में कंकावली कोंकण रेल का प्रमुख रेलवे स्टेशन है। यहाँ स्टेशनों पर कोई भीड़ भाड़ नहीं दिखाई देती। Maharashtra का रत्नागिरी जिला हालांकि विकास के मामले में पिछड़ा है, लेकिन खूबसूरती में Goa का मुकाबला करता है। कोंकण रेल मार्ग पर Goa के दो बड़े स्टेशन आए, थिविम जंक्शन और मडगांव जंक्शन आते हैं। कोंकण रेल के सफर के दौरान रेल की खिड़की से नदियां, पहाड़ और हरियाली देखते देखते आपकी आंखें थक जाएंगी, लेकिन नज़ारे खत्म होने का नाम नहीं लेंगे। रेल एक सुरंग में घुसती है, निकलते ही दूसरे सुरंग में घुस जाती है। पहाड़ों को काट कर कोंकण रेल के लिए रास्ते बनाए गए हैं। एक तरफ ऊंचे पहाड़ तो दूसरी तरफ गहरी खाई। कोंकण रेल Goa का बड़ा इलाका तय करते हुए आगे बढ़ती है। रास्ते में काफी दूर तक एक तरफ Goa का समुंदर दिखाई देता है। कोंकण रेल देश के पश्चिमी तट पर 760 किलोमीटर का सफर कराती है। Goa में कोंकण रेल 105 किलोमीटर का सफर करती है, जिसमें जुआरी नदी पर बना पुल अद्भुत है। कोंकण रेल मार्ग पर कारबुड़े सुरंग सबसे लंबी है। इसकी लंबाई साढ़े छह किलोमीटर है। ट्रेन को 30 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से इस सुरंग को पार करने में 12 मिनट से ज्यादा वक्त लग जाता है। Karnataka में कारवार, भटकल, उडुपी जैसे शहरों से गुजरती हुई कोंकण रेल मार्ग पर ट्रेन सुहाने सफर को तय करते हुए Karnataka के Mangalore पहुंच जाती है। कोंकण रेलवे के इस रूट में कुल उनसठ रेलवे स्टेशन आते हैं। इसकी कुल दूरी 760 किलोमीटर है। इस रूट में बड़े पुल एक सौ उन्यासी है और छोटे पुल अठारह सौ उन्नीस है। कुल तीखे मोड़ 320 है और कुल सुरंगें इक्यानवे है। इस रूट के कुछ प्रमुख स्टेशनों के नाम जान लेते हैं, जैसे वीर, खेड़, चिपलून, संगमेश्वर, रत्नागिरी, राजापुर, वैभववाड़ी रोड, कनकावली, सिंधुदुर्ग, कुदल। इस रूट में रोरो सेवा भी शामिल है। तो मैं आपको बता दूं कि रोरो का मतलब रोल ऑन रोल ऑफ है।
इसमें माल से लदे ट्रक सीधे रेलवे वैगन पर लोड कर दिए जाते हैं। उनका पड़ाव आने पर उन्हें फिर रेलवे वैगन से सीधे सड़क पर उतार दिया जाता है। यह अनोखी सुविधा कोंकण रेलवे में उपलब्ध है और इस साल 26 जनवरी 2020 को कोंकण रेल सेवा ने सफलतापूर्वक अपने 22 साल पूरे कर लिए हैं। आखिर में हम आपसे बस यही कहना चाहते हैं कि कोंकण रेलवे भारतीय रेलवे के इतिहास में मील का पत्थर साबित हुई है। हम आशा करते हैं कि आज की वीडियो में कोंकण रेलवे के इतिहास का सफ़र आपको ज़रूर पसंद आया होगा और इसी तरीके की भारतीय रेलवे से जुड़ी बेहतरीन वीडियोस देखते रहने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे हमारे सभी लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। और इस वीडियो को लाइक और शेयर करके आप हमारा मनोबल भी बढ़ा सकते हैं। और आज की वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे इसी तरह की किसी बेहतरीन वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।